अगर आप कंप्यूटर चलाते हैं, कोई लैब चलाते हैं, इंस्टीट्यूट चलाते हैं, साइबर कैफे चलाते हैं, गेम सेंटर चलाते हैं और लाइट की परेशानी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, यानी कि लाइट आती है रहती नहीं है, चलता नहीं है, बिजली से चले जाने के बाद से इन्वर्टर बैकअप नहीं ले पाता है, तो इन सब का सॉल्यूशन इस एक वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। देखेंगे मेरे पास यहाँ पे दो मॉडल हैं। एक कंप्यूटर यहाँ पे दिखाई दे रहा है जहाँ पे एक सी पी यू लगा हुआ है। यहाँ पे देखेंगे तो किसी भी कंप्यूटर के पास सी पी यू आपको नहीं मिलेगा, ना यहाँ अंदर सी पी यू है ना यहाँ बाहर सी पी यू है। किसी भी कंप्यूटर के पास आपको सी पी यू नहीं मिलेगा, ये सारे के सारे सी पी यू लेस हैं। यहाँ पे सिर्फ एक सी पी यू लगा हुआ है, यही सी पी यू सबके लिए सी पी यू है। दूसरा मॉडल मैं दिखा रहा हूं, यहाँ पे एक कंप्यूटर है जिसमें सी पी यू अलग से साथ साथ में लगा हुआ है। यहाँ पे देखेंगे तो ये भी कंप्यूटर है, यहाँ भी सी पी यू लगा हुआ है साथ साथ में। सोचिए ये दो सी पी यू एक्स्ट्रा चल रहे हैं दो पी सी पे, यहाँ पे एक पी सी पे एक ही चल रहा है। ये सब इतना बड़ा सेटअप, ये सब सारा का सारा सेटअप जो है ये पॉसिबल नहीं है कि मैं एक ही इन्वर्टर से इसे चला पाऊँ। मेरे पास सिर्फ एक इन्वर्टर है, मेरे पास सिर्फ एक इन्वर्टर है, मैं इसे चलाता हूँ। कैसे ये पूरा का पूरा पॉसिबल है ये मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में, यानी कि कम बिजली में हम ज़्यादा से ज़्यादा कंप्यूटर चलाएंगे। यहाँ तक कि ये इन्वर्टर है ना, ये पूरे बारह घंटे बैकअप दे सकता है। मैं बारह घंटे इसी इन्वर्टर से बारह घंटे इस लैब को चलाता हूँ, चलता भी है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या है, क्या करना है, बने रहे मेरे वीडियो में, एडवांटेज और डिसएडवांटेज पूरा बताने वाला हूं मैं। यहाँ पे दोनों मॉडल्स के कैसे हम करेंगे, कैसे क्या क्या होगा, ये आप सीख पाएंगे। ये है thin client model. Thin client model वो मॉडल होता है जिसमें एक ही सी पी यू लगता है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे एक सी पी यू, ये सी पी यू ज़्यादा लाइट कर खींचता है। ये दस वाट, पंद्रह वाट, बीस वाट के आते हैं एल ई डी, ये बहुत कम लाइट लेते हैं, इनका ज़्यादा वाट नहीं होता। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो ये सी पी यू है ना, ये बहुत ज़्यादा लाइट लेता है। यानी कि अगर ऐसे ऐसे मैं पांच सी पी यू लगा दूं ना इनके ऊपर, तो ये इन्वर्टर जो है तुरंत का तुरंत बंद हो जाएगा, उतना बैकअप नहीं ले पाएगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, आपको क्या करना होगा, आपको thin client model का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो पूरा आप मॉडल देख रहे हैं, यहाँ से दिखाई दे रहा है, ये पूरा का पूरा thin client model है। इस मॉडल से आप कंप्यूटर को ज़्यादा से ज़्यादा चला सकते हैं कम बिजली में। यहाँ पे देखेंगे ये ज़्यादा लाइट खींचता है, ये ज़्यादा लाइट लेता है, लेकिन मैं इसे दिखाऊं तो ये बहुत कम लाइट लेता है। कैसे पॉसिबल है? तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एक सी पी यू ले लेना है। मैंने सी पी यू यहाँ लिया हुआ है।
एक यहाँ पे सी पी यू लिया हुआ है, सी पी यू क्या होना चाहिए, तो I three I seven आप ले सकते हैं, I three I seven आप ले सकते हैं। I three में दस कंप्यूटर चलेंगे और आई सेवन में आपके पंद्रह बीस चलेंगे। आप जो भी लेना चाहें, आठ जी बी सोलह जी बी रैम, उसी हिसाब से रैम ले लें। मॉनिटर जितने चाहिए आप उतने मॉनिटर ले लें। यहाँ पे देखेंगे मॉनिटर उतने ले लें। उसके बाद से आपको एक डिवाइस लेना है, ये है thin client का डिवाइस, ये है thin client का डिवाइस। मैं किसी डिवाइस का प्रचार नहीं कर रहा। यहाँ पे जो है आप ncomputing, Quantum, H P, Dell, अलग अलग कंपनियों का अलग अलग डिवाइस आता है। सबके साथ एक माउस, एक कीबोर्ड। यहाँ पे देखेंगे तो आपको माउस दिखाई दे रहा है और कीबोर्ड, सबके साथ एक माउस एक कीबोर्ड आपको लेना होगा। लेके कनेक्शन कर देना होगा। कनेक्शन कैसे होगा इसके कई सारे वीडियोस मैंने डाले हुए हैं, आप खुद से इस कनेक्शन को बना सकते हैं, बना के आप जो है कंप्यूटर्स चला सकते हैं। तो चलाएं, यहाँ तक कि अगर सोलर भी लगवा लेते हैं आप तो सोलर से ही पूरा का पूरा चला सकते हैं। आपको करना क्या है, फिर इसमें आपको यूज़र बना लेना है। जितने यूज़र हैं, यूज़र यानी कितने कंप्यूटर हैं, तो यहाँ पे एक दो तीन चार जितने भी पाँच छः सात आठ जितने कंप्यूटर हैं सबके अलग अलग यूज़र बनाएंगे और यूज़र्स को कनेक्ट कराएंगे किससे, इस सी पी यू से। कनेक्ट कराने के लिए आप रिमोट से लॉगिन करेंगे, रिमोटली इसमें लॉगिन करेंगे, यूज़र बना के फिर इसका I P set करेंगे। सबकी अलग अलग आईपीज होंगी, सबका I P set करेंगे। I P set करने के बाद से आप क्या करेंगे तो आर डी पी चला देंगे फाइल और ये पूरे के पूरे कंप्यूटर आपस में चलने लगेंगे। ये पूरा का पूरा वीडियो मैंने डाला हुआ है, इसे देखें और कम ही बिजली में अपने कंप्यूटर को चलाएं। और DurgeshSir को फॉलो करना ना भूलें, शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. मैं हूं DurgeshSir, आप देख रहे हैं मेरा channel HackMyTution. Bye bye.